इस तरीके से आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। सो आपको हमेशा जो भी Stop Loss लिमिट वाला ऑप्शन रहता है इसी पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों आप सभी का एक नए Video में स्वागत है। सो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप angel one trading view chart पे नॉर्मल Stop Loss कैसे लगा सकते हो कोई भी ऑप्शन ट्रेडिंग पोजीशन में। सो सब कुछ मैं आपको लाइव प्रोसेस में बताने वाला हूं। चलिए फिर Video को शुरू करते हैं। और गाइस अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी Subscribe कर लीजिए, सपोर्ट कीजिए ताकि इस आपको भी अच्छे अच्छे Video देखने को मिले और मुझे भी बनाने में मज़ा आए। अभी गाइस यहाँ पर मैं चलूँगा सीधे ऑर्डर्स में, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर मैंने एक पोजीशन बना लिया है जिसमें आप देखोगे करंटली पाँच रुपये दस रुपये के आसपास प्रॉफिट वगैरह चालू है। सो गाइस अभी यहाँ पे मैं इसी में नॉर्मल Stop Loss लगाऊंगा चार्ट पे। सो यहाँ पे आपको कहना क्या है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको चार्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसी पे आपको क्लिक कर देना है। सो इस तरीके से आप सीधा चार्ट पे आ जाओगे। फिर यहाँ पर ईजिली चार्ट पे Stop Loss टारगेट वगैरह लगा सकते हो। सो यहाँ पर देखोगे चार्ट पे कुछ इस तरीके से आपको पोजीशन देखने को मिल जाता है और यहाँ पर आपको चार्ट पे प्रॉफिट और लॉस भी देखने को मिल जाएगा कि उसमें कितना प्रॉफिट हो रहा है और कितना लॉस हो रहा है। और बाकी जो भी चार्ट इसको अगर आपको और भी बड़ी स्क्रीन पे देखना है तो यहाँ पर आपको एक पॉप आउट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो जो भी आपका चार्ट रहेगा फुल स्क्रीन पे आ जाएगा और, और भी अच्छे से आप ट्रेडिंग वगैरह कर सकते हो यहाँ पे। अभी गाइस यहाँ पे नॉर्मल Stop Loss लगाने के लिए आपको कहना क्या है, जो भी प्राइस का आपको Stop Loss लगाना है उस प्राइस पे आपको आ जाना है। और यहाँ पर देखो एक आपको प्लस का आइकन देखने को मिल रहा है। सो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे इस तरीके से आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। सो आपको हमेशा जो भी Stop Loss लिमिट वाला ऑप्शन रहता है इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरीके से एक विंडो आ जाएगा, इसी में आपको इंटर कर देना है प्राइस। वैसे यहाँ पर देखोगे जो भी एसएल ट्रिगर प्राइस है, लिमिट प्राइस है, ऑटोमेटिक फिल होके आ जाता है। यहाँ पर आपको नॉर्मल प्लेस सेल ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। तो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे जो भी आपका Stop Loss रहेगा लग जाएगा कुछ इस तरीके से। यहाँ पर देख सकते हो लग गया है। और बाकी जो भी Stop Loss रहता है इसको आप ऊपर भी इस तरीके से ट्रेल वगैरह कर सकते हो। जैसे आप छोड़ोगे आपके सामने यहाँ पे फिर से एसएल ट्रिगर प्राइस और लिमिट प्राइस ऑटोमेटिक मॉडिफाई हो जाएगा। सो गाइस यहाँ पर देखो जो एसएल ट्रिगर प्राइस जो ऑटोमेटिक चेंजेस हो गया है एंड जो लिमिट प्राइस है इसमें आपको खुद से कर देना है कुछ इस तरीके से। और जैसे आप कन्फर्म एडिट पे क्लिक करोगे जो भी आपका Stop Loss रहेगा मॉडिफाई भी हो जाएगा। सो बहुत ही सिंपल तरीका हो जाता है। और बाकी जो भी एसएल रहता है इसको आप कितनी बार भी लगा सकते हो, कितनी बार भी कैंसिल कर सकते हो, इसके लिए आपको कुछ भी चार्जेस देना नहीं होता है जब तक आपका पोजीशन क्लोज नहीं होता है। और जो भी एसएल ऑर्डर रहता है इसको अगर आपको कैंसिल करना है तो यहाँ से आप देखोगे कैंसिल करने का ऑप्शन आ रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, एस पे क्लिक करोगे, आपका ऑर्डर यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। बाकी इस बात करें टारगेट ऑर्डर की कि आप टारगेट ऑर्डर कैसे लगा सकते हो। सो आपको जो भी प्राइस का टारगेट ऑर्डर लगाना है उस प्राइस पे आपको आ जाना है। फिर से आपको इस साइड में जो भी प्लस का आइकन है देखने को मिल जाता है, इसी पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको पहला वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। सो जैसे आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो भी प्राइस इसमें आप चेंजेस भी कर सकते हो। नॉर्मल यहाँ पे आपको प्लेस सेल ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। सो गाइस यहाँ पर आप देखोगे जो भी आपका टारगेट ऑर्डर लग गया सक्सेसफुली। इसी तरीके से आप कोई भी ऑप्शन पोजीशन में टारगेट Stop Loss लगा सकते हो बहुत ही ईजिली।
सो गाइस यहाँ पे मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता दिया है। बाकी इससे रिलेटेड अगर आपको कुछ भी डाउट आता है, प्रॉब्लम आता है, सो मुझसे आप कमेंट पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा। एंड गाइस वीडियो देखने के लिए thank you so much.